इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
जोजोबा तेल और गुलाब तेल का खादी शुद्ध कॉम्बो पैक। खादी शुद्ध जोजोबा आवश्यक तेल को अन्य वाहक तेलों के साथ मिलाया जा सकता है। यह मुहासों को नियंत्रित करने में मदद करता है। इसका उपयोग एंटीऑक्सीडेंट के साथ मसाज में किया जा सकता है। इसमें इमेनागॉग गुण भी हैं। Khadi pure rose essential oil कसैले गुणों के साथ एक सामान्य त्वचा टॉनिक के रूप में कार्य करता है, जो त्वचा को मॉइस्चराइज, हाइड्रेट और उत्तेजित करता है। लोशन या क्रीम के साथ मिलाने पर यह सभी प्रकार की त्वचा को निखारता है। ये गैर विषैला, गैर उत्तेजक और गैर संवेदनशील है। ये श्वसन तंत्र, पाचन समस्याओं, मासिक धर्म संबंधी समस्याओं और त्वचा की देखभाल में सहायक हो सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये बाल उत्पाद के अवशेषों को हटाता है और बालों को पुनः हाइड्रेट करता है। दो, ये सभी उम्र के लोगों के लिए एक अच्छा त्वचा कंडीशनर है। तीन, ये क्लींजर के रूप में कार्य करता है क्योंकि यह धीरे से छिद्रों को खोलता है और गंदगी को साफ करता है। चार, ये सनबर्न, फटी त्वचा और अन्य त्वचा रोगों से राहत दिलाने में उपयोगी है। पाँच, गुलाब का तेल अपने अवसादरोधी, एंटीसेप्टिक, एंटीस्पास्मोडिक और एंटीवायरल गुणों के लिए जाना जाता है। छह, ये त्वचा को मॉइस्चराइज, हाइड्रेट और उत्तेजित करता है। सात, लोशन या क्रीम के साथ मिलाने पर यह सभी प्रकार की त्वचा को निखारता है। आठ, ये गैर विषैला, गैर उत्तेजक और गैर संवेदनशील है। नौ, ये श्वसन तंत्र, पाचन समस्याओं, मासिक धर्म संबंधी समस्याओं और त्वचा की देखभाल में सहायक हो सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।